ऐसे पांच प्लगइन हैं जो अनिवार्य रूप से हर ब्लॉगर के ब्लॉग के अंदर होना चाहिए। दोस्तों मैं इन पांच प्लगइन को अपने हर एक ब्लॉग में यूज करता हूँ। तो कौन-कौन से वो पांच प्लगइन हैं जिन्हें हर ब्लॉगर को रखना चाहिए, इंस्टॉल करके उनका यूज करना चाहिए और उनके बेनिफिट क्या है, तो जानने के लिए इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से क्लास तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं basic computer Hindi. दोस्तों यहाँ पर पहला प्लगइन है टेबल ऑफ कंटेंट प्लस, यानी कि टेबल ऑफ कंटेंट, ठीक है। प्लस भी आते हैं बहुत से टेबल ऑफ कंटेंट के अदर प्लगइन आते हैं। दोस्तों इसका काम क्या होता है, हमारे ब्लॉग पर जो पोस्ट होती है, पोस्ट के बाद इस तरह का एक बॉक्स बन के आता है। अब बॉक्स बन के आता है, यूज़र पहले ही यहाँ से हेडिंग देख लेता है कि मुझे क्या पढ़ना है और इस आर्टिकल में क्या-क्या है, ठीक है। मुझे यहाँ पढ़ना है गूगल पे का मालिक कौन है, मैं इस पर क्लिक करूँगा तो गूगल पे के मालिक पर सीधा पहुँच जाऊँगा, ठीक है। यहाँ पर मैं पढ़ सकता हूँ गूगल पे के मालिक को। दोस्तों काफ़ी बड़े-बड़े आर्टिकल होते हैं जहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट बनाए जाते हैं, जैसे ही इस पर यूज़र क्लिक करेगा वहाँ पहुँच जाएगा, है ना। तो दोस्तों इसका फ़ायदा क्या है? दोस्तों फ़ायदा ये है, आर्टिकल काफ़ी बड़ा है, जैसे कि तीन हज़ार वर्ड का आर्टिकल। गूगल का जो क्रॉलर होता है उसको ये प्रॉब्लम होती है पूरे आर्टिकल को रीड करने में, क्योंकि दोस्तों क्रॉलर हमेशा लैंग्वेज की भाषा को समझता है, ना कि वर्ड की, ठीक है। तो वो क्या करता है, ये पूरे बॉक्स को समझ लेता है टेबल ऑफ कंटेंट को, और उसको पता चल जाता है कि इस आर्टिकल में इस प्रकार की चीज़ें लिखी गई हैं, है ना। दोस्तों जो गूगल के क्रॉलर होते हैं, बोट्स होते हैं, उनको हेल्प मिलती है अगर बड़े आर्टिकल हैं उसको क्रॉल करने में। और दोस्तों यहाँ पर यूज़र को भी हेल्प मिलती है, वो यहाँ पर पूरी चीज़ों को देख लेता है कि क्या मुझे पढ़ना है, उस पर क्लिक करेगा, डायरेक्ट पहुँच जाएगा। तो टेबल ऑफ कंटेंट आप अपने ब्लॉग में ज़रूर बनाइए, ये एक यूज़र फ्रेंडली प्रैक्टिस है ब्लॉगिंग के नज़रिए से देखा जाए तो, ठीक है। तो आप इस प्लगइन का भी यूज कर सकते हैं और इसके अल्टरनेटिव भी आपको मिल जाएंगे। फिर दोस्तों यहाँ पर F A Q, F A Q क्या है दोस्तों, जब आप क्वेरी सर्च करते हो गूगल पे तो गूगल क्या करता है, कुछ कुछ क्वेरी के आपको छोटे छोटे रिजल्ट प्रोवाइड करा देता है, है ना। तो वो एफ ए क्यू के द्वारा आपके सर्च इंजन में भी आ सकते हैं, है ना। जैसे कि मैंने यहाँ पर एफ ए क्यू बनाया है, जैसे मैं यहाँ नीचे जाता हूँ और यहाँ पर पूछा है कोई कि गूगल पे कहाँ की कंपनी है, जैसे इस पर क्लिक करेगा उसको यहाँ पर रिजल्ट मिल जाएगा। गूगल पे का मालिक कौन है, तो जैसे इस पर क्लिक करेगा उसको यहाँ रिजल्ट मिल जाएगा। गूगल पे कितना सेव है, इस पर क्लिक करेगा इसको रिजल्ट मिल जाएगा। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है, एफ ए क्यू बना देंगे तो उसको, तो दोस्तों उसके छोटे मोटे क्वेश्चन है उसके क्लियर हो जाएंगे। एफ ए क्यू आपको WEBSITE में मिलेंगे, ब्लॉग पर भी मिल जाएंगे, है ना। तो आपको एफ ए क्यू बनाने के लिए इस प्लगइन का यूज कर सकते हैं, अकॉर्डियन एफ ए क्यू। दोस्तों यहाँ पर मैं अपने ब्लॉग में एफ ए क्यू यूज करता हूँ। अगर आप ब्लॉगर नए हो और ब्लॉगिंग के फील्ड में आए हो या फिर आप ओल्ड ब्लॉगर हो, है ना, तो आप भी एफ ए क्यू यूज करें और अपनी पोस्ट के अंदर भी इम्प्लीमेंट करें।
नेक्स्ट पर बात करते हैं सीओ प्लगइन की। दोस्तों यहाँ पर मैं योस्ट यूज करता हूँ, आप रैंक मैथ करते हैं, ऑल इन वन करते हैं, जो आपको लगे वो कीजिए। तो हर यहाँ पर ब्लॉगर के ब्लॉग के अंदर एक सीओ प्लगइन होना चाहिए, क्योंकि सीओ प्लगइन के द्वारा हम focus keyword, meta description, meta title, meta tag, इस तरह की चीज़ें डालते हैं। अगर ये चीज़ें नहीं होगी तो हम कैसे डालेंगे। तो यहाँ पर मैं यूज करता हूँ, आप रैंक मैथ कर सकते हैं, ऑल इन वन कर सकते हैं। तो काफ़ी सीओ प्लगइन हैं, काफ़ी अच्छे हैं, बस उस पर काम करना आना चाहिए, फ्री में यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पर यूज करता हूँ योस्ट। आपका कौन सा फेवरेट सीओ प्लगइन है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। एंड यहाँ पर नेक्स्ट मैं प्लगइन यूज करता हूँ, आपको भी करना चाहिए, वेब स्टोरी। दोस्तों ये अभी साल भर से काफ़ी पॉपुलर ट्रेंड में है, क्योंकि वेब स्टोरी पर काफ़ी अच्छा ट्रैफिक आ रहा है। लोग वह क्या है, इसको पढ़ रहे हैं। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद छोटी मोटी जानकारी हमें तुरंत मिल जाती है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें बड़ी बड़ी जानकारी छोटे वे में मिल जाती है, है ना। हमें ज़्यादा रीड करने की ज़रूरत नहीं होती। उसका ग्राफिक्स अच्छा होता है, तो उस पर टच करने के बाद पेजेस आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, एंड स्लाइड रन होती है तो काफ़ी पढ़ने में मज़ा आता है, है ना। दोस्तों आप नए ब्लॉगर हैं या ओल्ड हैं और आपने अभी तक वेब स्टोरी यूज़ नहीं की तो आप गलत कर रहे हैं, क्योंकि इसके द्वारा लाखों ट्रैफिक आ रहा है और बहुत जल्दी आर्टिकल रैंक भी हो रहा है और गूगल वेब स्टोरी के द्वारा हर ब्लॉगर पर ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक भेज रहा है, है ना। तो मैंने भी इस पर काम किया और मैंने भी स्टोरी बनाई है, तो मैंने वेब स्टोरी का भी एक प्लगइन यूज किया है। तो हर ब्लॉगर को इस प्लगइन का यूज़ करना चाहिए, उसके डैशबोर्ड में ये प्लगइन भी होना चाहिए। लास्ट में दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, कोई भी कैचिंग प्लगइन। दोस्तों ब्लॉग का वेब पेज अगर लोडिंग टाइम ज़्यादा ले रहा है, ओपन नहीं हो रहा है ना, वेबसाइट ब्लॉग की स्पीड काफ़ी धीमी है, तो आप कोई भी प्लगइन यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं कैच के लिए दो प्लगइन यूज करता हूँ अपने ब्लॉग में, एक करता हूँ लाइट स्पीड कैच, दूसरे यहाँ पर बीपी ऑप्टिमाइज, है ना। तो आप भी कोई भी कर सकते हैं, दोनों कर सकते हैं, और बीपी रॉकेट करेंगे तो वो भी बेहतर है, लेकिन वो थोड़ा प्रीमियम है, है ना। तो आप यदि एक ब्लॉगर हैं, चाहे ओल्ड चाहे न्यू, तो आपके ब्लॉग में ये प्लगइन ज़रूर होना चाहिए। इन प्लगइन की हेल्प से आप अपने ब्लॉग को बहुत अच्छे स्तर पर ग्रो कर सकते हैं और आप अच्छा मोटा ट्रैफिक भी ला सकते हैं। एक यूज़र फ्रेंडली ब्लॉग बनाने के लिए आपको एक यूज़र फ्रेंडली ब्लॉग बनाने के लिए आपके ब्लॉग के अंदर ये प्लगइन ज़रूर होना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर पहला है टेबल ऑफ कंटेंट, दूसरा यहाँ पर एफ ए क्यू प्लगइन, तीसरा यहाँ पर वेब स्टोरी, चौथा यहाँ पर कोई भी सीओ प्लगइन, पांचवा यहाँ पर कोई भी कैश प्लगइन। आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा दोस्तों। इसी तरह की और हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। फ्रेंड बाय बाय।